तो हेलो दोस्तों, मेरा नाम ईशेंदु है and welcome to Simplicrack. दोस्तों, Folk Dances के सफ़र में आज हम लोग Maharashtra के Folk Dances को देखेंगे और हम लोग देखेंगे वो कौन से Folk Dances हैं Maharashtra के जो कि examination point of view से काफ़ी इंपॉर्टेंट हैं। उसके बाद हम लोग एक एक करके सभी Folk Dances को Visualization Technique से याद करने की कोशिश करेंगे और फिर फाइनली हम लोग previous year questions देखेंगे जो ये कौन से सवाल हैं जो कि Maharashtra से रिलेटेड Folk Dances के हैं जो कि examination में आ चुके हैं। तो बिना समय गंवाए शुरू करते हैं। दोस्तों, सबसे पहले हम लोग देखेंगे डिंडी एंड कला डांस। दोस्तों, डिंडी एक तरीके का पॉट लाइक परकशन इंस्ट्रूमेंट होता है, बजाने वाला होता है, ठीक है। डिंडी और कला में ना भगवान कृष्ण का इंपॉर्टेंस सबसे ज़्यादा है और ये मंगला गौरी पूजा के दौरान किया जाता है और यंग महिलाओं के द्वारा, जिसे फुगाड़ीज कहते हैं, ये कोंकणी वर्ड है। दोस्तों, फुगड़ी एंड ढालो आपको गोवा वाले Mnemonics के Video में भी देखने को मिलेगा और ये एकादशी के दिन किया जाता है और जिसमें डिंडी में भगवान का जो प्लेफुल एंड परफॉर्मिंग एट्रीब्यूट है उसको दर्शाया जाता है और जो कला डांस है वो फीलिंग्स ऑफ लॉर्ड कृष्णा को दर्शाने के लिए किया जाता है, ठीक है। और कला जो है वो आपको फर्टिलिटी भी शो करता है। उसके बाद हम लोग देखेंगे धनगढ़ी गजा, ये एक, एक तरीके का कम्युनिटी है वहाँ पे, कहाँ पे, तो Solapur district of Maharashtra. Inspired by scenic beauty and they also compose the poetry called Ovi writing, आप इसको याद रखिएगा। और उनके भगवान होते हैं लॉर्ड बिरुबान। तो तीन चीज़ें आप याद रखिए, हर्ड हर्डर्स कम्युनिटी होती है धनगढ़, धनगढ़ कहाँ के, तो सोलापुर डिस्ट्रिक्ट के, ठीक है। वो लोग करते हैं धनगढ़ी गजा डांस और ऐसा कहा जाता है जो पोएट्री करते हैं उसको ओवी राइटिंग कहते हैं और इनके जो भगवान होते हैं, गुरु होते हैं, कुलदेवता होते हैं, वो लॉर्ड बिरुबान होते हैं, ठीक है। उसके बाद आता है कोली Folk Dance. ये बेसिकली फिशरमैन कम्युनिटी के द्वारा किया जाता है, पूरे Maharashtra में किया जाता है, गोवा में भी किया जाता है, ठीक है। तो लेकिन मैं यहाँ पे Maharashtra वाले Video में इसको इंक्लूड कर रहा हूँ, तो आप इसको ध्यान रखेंगे। उसके बाद और ये मेन और वुमेन दोनों के द्वारा किया जाता है ये डांस। उसके बाद आता है, ये सबसे फेमस है यहाँ का लावनी डांस, ठीक है। और एक तरीके का ये जॉनरे है, आप इसको याद रखेंगे, जिसमें जो महिलाएं करती हैं वो नाइन यार्ड लॉन्ग साड़ी, ठीक है, पहनती हैं, इसको नौवारी कहते हैं, ठीक है। ये डांस आपको Maharashtra में तो किया ही जाता है, apart from that southern Madhya Pradesh में भी देखने को मिलता है। Lavani is noted for its powerful rhythm और ये लावनी वर्ड निकल के आया है लावण्य, लावण्य का मतलब होता है ब्यूटी, ठीक है। और ये one of the most important Marathi folk theatre का पार्ट है, ठीक है। उसके बाद आता है पवाड़ास डांस। पवाड़ास बेसिकली छत्रपति शिवाजी महाराज जो है ना, उनके लाइफ को एक्सप्लेन करने के लिए ये किया जाता है। बहुत ही मिनिमलिस्टिक मूवमेंट, बॉडी मूवमेंट होता है एक तरीके के। ये बैलेड जो होता है ना, वो बैलेड सिंगिंग होता है एक तरीके का, इसको कहा जाता है, जिसमें मेन डांसर्स जो होते हैं ना, वो एक ट्रेडिशनल कपड़े पहनते हैं और बैले डांस फॉर्म परफॉर्म करते हैं, ठीक है।
The dancers wear salwar and the colourful waist band tied with the side knots, जो आप फोटोग्राफ में देख सकते हैं। uh, भगवान uh, गणेश भगवान को यहाँ पे रखा जाता है और छत्रपति शिवाजी महाराज की लाइफ को इस पवाड़ास के माध्यम से दर्शाया जाता है। उसके बाद आता है तमाशा। ये भी बहुत ही इंपॉर्टेंट है। ये एक्चुअली में डांस कम फोक थिएटर ज़्यादा है, ठीक है। और ये कोल्हाती कम्युनिटी के द्वारा किया जाता है और ऐसा कहा जाता है जो संस्कृत का जो ड्रामा फॉर्म होता है ना, जिसमें प्रहसन, सटायर और भान जो होते हैं, उससे ये ओरिजिनेट हुआ, ठीक है। और तमाशा का मतलब होता है इंटरटेनमेंट, ठीक है। और it it started in sixteenth century. उसके बाद आता है लेजिम डांस। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है और एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से तो काफ़ी इंपॉर्टेंट है। और ये मैंने मार्शल आर्ट फॉर्म्स वाले में भी इसकी चर्चा की थी और ये एक तरीके का मार्शल आर्ट फॉर्म है। और ये हाथ में इनके जो इक्विपमेंट है या फिर प्रॉप जिसको कह लीजिए, इसको लेजिम ही कहते हैं, लेजियम या फिर लेजिम कह लीजिए आप इसको, ठीक है। इसके प्रकार होते हैं घोटी लेजिम, घुंग घुंगरू लेजिम, दखनी लेजिम और पलीता लेजिम, ठीक है। और ये Maharashtra के सभी रीजन में देखने को मिलता है। फिर आता है गफा डांस। गफा डांस जो होता है वो यंग बॉयज़ के द्वारा किया जाता है और ये काफ़ी एनर्जेटिक एंड इंथुजियास्टिक डांस होता है। बहुत ही मेहनत लगती है इसमें, बहुत ही एनर्जी लगती है, ठीक है। तो और उसके बाद लास्ट में देखेंगे दही कला दशावतार। दशावतार मैंने गोवा वाली वीडियो में भी इंट्रोड्यूस किया था, इसको बताया था मैंने, ठीक है। तो दही कला, दशावतार और इसको बोहाड़ा Folk Dances of Maharashtra भी कहते हैं, ठीक है। ये बेसिकली थिएटर फॉर्म होता है और जो भगवान विष्णु के जो दस अवतार हैं उसको दर्शाने के लिए ये किया जाता है। तो क्विकली Mnemonics के माध्यम से, Visualization Technique के माध्यम से हम लोग याद करने की कोशिश करेंगे। ऊपर में आप देख रहे हैं जो रणवीर सिंह जो हैं वो एक पतली सी डंडी के सहारे गेटवे ऑफ इंडिया से लेके ताजमहल तक का सफ़र एक पतली सी रस्सी पे करने जा रहे हैं, जिसको एक तरीके का ये तमाशा है। तो आप इससे डिंडियन कला और तमाशा याद रख सकते हैं। वो डंडी, पतली सी डंडी पकड़ के चल रहे हैं ना, ठीक है। तो इससे आप डिंडियन कला, एक तरीके की कला का प्रदर्शन कर रहे हैं और तमाशा कर रहे हैं, ठीक है। तो आप इसे याद रखिएगा। और यहाँ पे दही कला आप देख सकते हैं, जो दही हांडी फेस्टिवल से आप इसको दही कला याद कर सकते हैं, ठीक है। दही कला दशावतार हो गया। और इधर आ, हाथी जो है वो धन की वर्षा कर रहा है, कहाँ? तो अनुष्का शर्मा एक बास्केट रखी हुई है उसमें, तो इससे आपको धनगढ़ी गजा याद हो जाएगा। और ये बच्ची जो है ये लेजिम डांस कर रही है। इसमें मैंने कुछ ज़्यादा इम्प्रोवाइजेशन नहीं किया इसीलिए, ताकि आपको ये प्रॉप भी दिखे। ये एक तरीके का प्रॉप है जो, जो martial art form of dance lezim में यूज़ किया जाता है और इसको लेजिम या फिर लेजियम कहते हैं, ठीक है। और हमारे विराट कोहली जो कौन नहीं डांस आज आ, कौन नहीं जानता, तो ये डांस की मुद्रा में है और जिसे कोहली डांस कहते हैं, जो कि Maharashtra एंड गोवा सभी जगह किया जाता है, ठीक है।
और यहाँ पे छत्रपति शिवाजी महाराज के सामने में एक व्यक्ति पवाड़ा गा रहा है, तो आप इससे आप पवाड़ा याद रख सकते हैं। और फिर आ, ये गफा आप याद रखने के लिए ये चार व्यक्ति को आप याद रख सकते हैं। ये basically Google, Amazon, Facebook and Apple, GAFA, Google, Amazon, Facebook and Apple, इनके ऊपर में एक तरीके का टैक्स लगाया गया है सरकार के द्वारा। वो ये कहते हुए जो जो सर्विसेज इंडिया में इस्तेमाल होती हैं उसके लिए इनको इंडिया में टैक्स पे करना है। और इसके खिलाफ ये सारी कंपनियां हैं ये कहते हुए जो नहीं भाई ये टैक्स तो हम यूएस में पे करेंगे क्योंकि ये सारी कंपनियां यूएस बेस्ड हैं, ठीक है। तो इसका पर, इसके लिए ये एक तरीके का प्रोटेस्ट कर रहे हैं कहाँ पे, गेटवे ऑफ इंडिया के सामने में। तो इससे आप गफा याद रख सकते हैं, ठीक है। और यहाँ पे माधुरी दीक्षित हैं जो कि नौवारी साड़ी में हैं और लावनी डांस कर रही हैं, और ये इनकी लावनी डांस को बहुत ज़्यादा सराहा गया था, ठीक है। तो आप इसे ये याद रख सकते हैं। तो अगर कहें तो क्विकली रिवाइज़ कर लेते हैं। डिंडीन कला हो गया, रणबीर कपूर जो एक पतली सी डंडी के सहारे चल रहा है और तमाशा कर रहा है, उसे तमाशा आप याद रखेंगे। दही हांडी वाले खेल से आप दही कला याद रखेंगे। उसके बाद जो ये गज है, गज मतलब हाथी, ये धन की वर्षा कर रहा है कहाँ, तो अनुष्का शर्मा के एक बास्केट में, तो इससे आप धनगढ़ी गजा याद रखेंगे। और दोस्तों गोवा वाले वीडियो में ढांगर धानगर करके भी एक डांस था जो मैंने आपको उसमें बताया था, ठीक है। तो ये धनगढ़ी गजा है। और उसके बाद लेजिम, ये लेजिम हो गया जो ये बच्ची लेजिम डांस कर रही है। और विराट कोहली साहब कोहली डांस को रिप्रेजेंट करते हैं। ये बेसिकली फिशरमैन कम्युनिटी के द्वारा किया जाता है, इसीलिए मैंने यहाँ पे फिशरमैन को बना दिया है, ठीक है। उसके बाद पवाड़ाज हो गया जो छत्रपति शिवाजी का जो बैले सिंगिंग है वो यहाँ आप देख सकते हैं। उसके बाद गफा, जो ये चारों प्रोटेस्टर हैं, Google, Amazon, Facebook and Apple, ये प्रोटेस्ट कर रहे हैं टैक्सेशन, इंडियन टैक्सेशन सिस्टम के खिलाफ। तो यहाँ पे आप गफा आप इसे याद रखिएगा। गफा एक तरीके का टैक्स भी होता है, आप सर्च करिएगा तो आपको मिलेगा। और उसके बाद माधुरी दीक्षित जो हैं जो लावनी डांस आपको याद कराएंगी। तो क्विकली चलते हैं, क्वेश्चंस देख लेते हैं। Lavani is the folk dance of which of the following states of India? इसका सही उत्तर है Maharashtra. The Lezim dance form is peculiar to which of the following states? ये इसका उत्तर होगा Maharashtra. ये एक तरीके का मार्शल आर्ट फॉर्म है और martial art forms of India वाली वीडियो आप जाकर जरूर देखना। इस चैनल पे 16 मिनट की वीडियो में आपको बीस, सत्रह अठारह मार्शल आर्ट फॉर्म्स आपको याद करा दिए जाएंगे। और जिसमें Maharashtra से दो एंट्रीज हैं, एक है लेजिम और एक है मर्दानी खेल, और दोनों एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट हैं। उसके बाद आता है पवाड़ा डांस। जैसा कि मैंने आपको बताया ये एक तरीके का बैले सिंगिंग है जो कि Maharashtra का है। उसके बाद धनगढ़ी गजा जो कि धनगढ़ कम्युनिटी के द्वारा किया जाता है, जो कि शोलापुर रीजन में होते हैं, वहाँ के होते हैं। और इसके कीवर्ड्स क्या कहते हैं, तो ओवी राइटिंग था एक, जो इनका जो पोएटिक फॉर्म है वो हो गया, और इनके भगवान बिरुबन। Which of the following is a performing art from the state of Maharashtra? इसका सही उत्तर होगा लावनी। uh, दोस्तों मैंने बाकी भी Folk Dances को जो कराए हैं उससे आप यहाँ से ऑप्शन फिल्टर आउट कर सकते हैं। Kalbelia is from राजस्थान यूनेस्को, यूनेस्को वाले में एडेड है ये इंटेंजिबल कल्चरल लिस्ट में। फिर खेलीरन ये आपको बिहार में किया जाता है। ये बहुत ही यूनिक डांस है और बहुत ही रेयर डांस आपको कहीं पे देखने को मिलेगा। आप गूगल भी सर्च करोगे तो बहुत ही मुश्किल से मिलेगा। ये मुझे एनसीईआरटी में मिला था। जो ये गया जो क्षेत्र है बिहार में, वहाँ पे महिलाओं द्वारा किया जाता है खेलीरन, ठीक है। उसके बाद डंडी गैर, गैर नृत्य आपको राजस्थान का है और Lavani which is from Maharashtra. With which of the following states is the dance form Powada is associated? The right answer is Maharashtra. Uh, with which of the following Indian state is the folk dance Lezim associated? जैसा कि मैंने बताया ये martial art form of dance है, ये है Maharashtra. तो दोस्तों ये सीरीज़ आपको कैसी लगी, अगला स्टेट कौन सा होना चाहिए आप ज़रूर बताएं और I wish you best of luck for your examination. Thank you.